चाहते क्या हैं? सिर्फ मैं ही नहीं. सरदार पटेल भी यही चाहते हैं कि हो सके तो समविधान में आरक्षन की बात ही हटा दी जाए. मेरे रहते समविधान से आरक्षन नहीं हटने वाला. चाहे आप कितना भी जोर लगा ले मुझी जी. पर कोई रास्ता तो हो सकता है ना? हाँ, एक रास्ता है. मैं ही हट जाता हूँ समविधान की ड्राफ्टिंग कमिटी से. अरे? फिर आप लोग जैसा चाहें, वैसा समविधान बना लीजेएगा. सुनिये, वीम राव. वीम राव, सुनिये तो. और जिम्यदार इनसान के जाने की आशंका से खलबली मच जाना लाजमी था. अब एक ही रास्ता सामने था. और एक ही संकट मुचक. मुझी जी की बातों से आप नाराज हो गए, भिम्रा. लेकिन वो तो आप की बात लेकर आया थे मेरे पास. इसी लिए मैंने कहा, कि मैं ही ड्राफ्टिंग कमिटी से हट जाता हूँ. आप तो जानते हैं, कॉंग्रेस क्या, पूरे भारत में दुसरा और कोई है ही नहीं, जो हमारे समविधान को आकार दे सके. खुद बापू भी यही कहा करते थे. लेकिन आप उनकी बाद मानते कहा हैं, पटेल जी? गांधी जी पिछणों को रिजर्वेशन देने की मेरी तजवीश से सहमत थे. पंडित नहरू ने तो खुद पंडित होते हुए भी यह कहा कि सदियों से हिंदूओं ने निरिया अचूतों और आदिम जातियों को बेबसी, दरिदरता और अशिक्षा में रखा. फिर अगर हमें उन्हें सब के साथ बराबर लाना है, तो हमें उन्हें स्पेशल ट्रीट्मेंट देना ही होगा. आपकी बात सही है, पर आप तो जानते हैं कि बड़े पदों पर हम मेरीट के आधार पर ही लोगों को ले पाएंगे. तो फिर क्लरकों की नोकरी के लिए इतना बड़ा जोखिम उठाना. जोखिम? मुझे ते उसमें कोई खत्रा नजर नहीं आता. खत्रा ये है कि अगर हमने एक विशेश वर्क को आरक्षन दे दिया, तो बाकी के लोग भी आरक्षन की मांग करेंगे. और भारत भर में जाती वाद का ये जहर फेलता जाएगा. जहर तो हमने पिया है सदियों से, और फिर भी हम जिन्दा हैं. रीड की हड़ी तोड़ दा ली आप लोग ने हमारी. फिर भी हम लोग खड़े हैं. एक बार हमें अपने बराबर आने का मौका तो दीजिए पटेल जी. फिर देखिये कैसे हम आगे निकल जाते हैं. और ये काम बिना अरक्षन के नहीं होगा. अगर फिर भी मेरी बातें आपको जहरीली लग रही हैं. तो मैंने अपना इस्तीफा तयार रखा है. अब खुद लेते जाइएगा. मैं बड़ा जिद्दी आदमी हूँ, आमबेड कर जी. लेकिन मूरक नहीं हूँ. किसान हूँ. देख कर ही बता सकता हूँ कि कौन सा बिज कल मुझे अच्छी फसल देगा. इस तरह दो.